नमस्कार दोस्तों मैं भाशा और आप देख रहे हैं न्यूस क्लिक पर खोच कबर काय ट्रम बजट सत्र उसका अभिभाशन राष्टपती द्वारा और देखे यह विहंगम द्रिश आगे आगे संगोल चल रहा है यानि राष्टण पीछे पीछे राष्टपती और दुबारा संगोल को जिस तरह से लाया गया यह विहंगम द्रिश निश्चित तोर पर भारती लोकतंत्र की पूरी विकास यात्रा को कह रहा है और जो कुछ घ्रम रहे गया राष्टपती महद्या को जो अभी भाशन था उसने जिस तरह से 2024 का चुनावी एजेंडा क्लियर किया मकसद बहुत साफ हो गया कि आने वाले दिनों में सदियों का जो इंतजार रहा राम मंदिर का यहां मैं कोट अनकोट सदियां बोल रही हूँ क्योंकि द्रापदी मुर्मू इसी का जिक्र इसी तरह से कर रही है कि वह पूरा हुआ राम मंदिर का जिक्र वह करती है आर्टिकल 370 का वह जिक्र करती है कि किस तरह से उसे हटा दिया गया फिर उन्हें याद आता है तीन तलाग और फिर नागरित्ता संशोधन कानून यानि एजंडा बहुत क्लियर है कि यह जो संगोल युग में भारतिय लोकतंत्र का प्रवेश है उसमें सिर्फ और सिर्फ धर्म के आधार पर राजनिती को स्थापित किया गया है और इसके भूतपूर्व घड़ी है ही और देखिए इसी का कनेक्शन सीधे सीधे जुड़ता है कि एक तरफ अयोध्या में राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा और उसके बाद एक सीधे से ग्यान व्यापी को लेकर चर्चा अगर आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स को देखें तो लगातार यह ट्रेंड कर रहा है कि ग्यान व्यापी मंदिर ही है और मुझे लगता है इस समय जिस समय मैं आप से बात कर रही हूँ देश में बड़ी आबादी तकरीबन ग्यान व्यापी वहाँ पर मौझूद मजजित को मन मन में गिरा चुकी है और यह साबित करने पर उतारू है ASIE के साथ तमाम नयाय पालिकाओं के साथ कि हम मंदिर है यानि एक एजंडा पूरा हुआ और उसके बाद शुरू हो गया ग्यान व्यापी और पुराना नारा रहा है कि अयोध्या तो जाकी है मतुराकाशी बाकी है तो 2024 से पहले जिस तरह से इसके पक्ष में एक नफरती ब्रिगेड पूरी तरह से उतारू है जमीन पर भी और वर्च्वल मीडिया में भी सोशल मीडिया में भी वह लहातार सॉफ्टवेर को बदलने पर कोशिश कर रही है कि सॉफ्टवेर बदल जाए और हम सिर्फ और सिर्फ मंदिर, मस्जिद, नागरिता, संशोधन, कानून, इसके इर्दगिर्धी सारा विमर्ष रखें, लेकिन यहां मैं आपको ले जाना चाहूंगी बिरोजगारों की इस भीड की तरफ, आईए, चलिए, और देखिए, ये कहां के रामभक्त हैं, जो हजारों की तादाद में करकराती हुई सर्दी में सड़क पर बैटे हैं, ये कैसा रामराज है? द्रॉबदी मुर्मूजी, संदर्म के भीतर, जिस विकास की गाथा दस साल के पूरे करम को गिना रही थी, वहां बेरोजगारों के बारे में बात करना शायद भोल गई, या मोधी सरकार नहीं चाहती कि जमीन के इन सवालों को कहीं से भी कोई ज तस्वीरे हैं, ये दो तस्वीरे, एक तो है सीधे सीधे रामराज जहां उत्रा है, बुल्डोजर राज जहां चल रहा है, यानि उत्तर प्रदेश से, उत्तर प्रदेश सरकार ने जिस तरह से 10,000 के करीब वेकेंसी का पूरा खाता खोला, वो जाएंगे इसराइल, जी हां हम सब जानते हैं कि इसराइल किस तरह से फिलिस्तीन पर युद्ध बर्पा कर रहा है, और इस युद्ध के दौरान उसे बड़े पहमाने पर ऐसे लोगों की जरूरत है, जो छोटे छोटे काम कर सकें, यह लिस्ट भी उसने दे रखी है, जिसे केर गिवर्स कहते हैं, और देखिए, जिस तरह से उत्तरप्रदेश की राजधानी लखनव में, यह हजारों लोग उम्डे थे, कि वहां जाकर वे नौकरी करेंगे, क्योंकि यहां पर दो वक्त की रोटी का जुगार नहीं हो पा रहा, दौपदी जी, मोदी जी और योगी जी, दरसल यह है आपका र इतने साल के शाशन के बाद, आयोध्या के चमचमाते विकास के बाद, इतनी बड़ी फौज खड़ी है, नौकरी सिर्फ कुछ हजार की है, जिसमें से तीन हजार असी लोगों को आपने चुना, लेकिन देखिए यह जो भीड है, यह भीड आतुर है, कि जान जाए तो लेकिन नौकरी मिलेगी, अच्छे पैसे मिलेंगे, क्योंकि इस वतन में धरम-धरम की घुटी, धरम के आधार पे नफरत के अलावा तो कुछ नहीं मिल रहा, और साथ ही साथ देखिए, यह तस्वीर, यह तस्वीर भी डबल इंचन की सरकार हरियाना की है, हरियाना में आधाद में सुबे से अपना सब कुछ बांद कर लाए हुए हैं, आस की टोकरी के साथ बैठे हुए हैं, कि किसी भी सूरत में उन्हें इस बतन से बाहर जाकर, जहां युद्ध चल रहा है, युद्ध जैसे हालात हैं, वहां पर भी बढ़ाई का काम मिले, घर में काम काम मि किसी भी तरह के कामताज के लिए यह भीड उतारू है, क्योंकि यह इसकिल्ड वरकर नहीं है, यह अनसकिल्ड वरकर्स की लिस्ट है, तो दोनों जगों पे जो डबल इंजन की सरकार है, वह जब दर्वाजा खोलती है, और क्योंकि हम सब जानते हैं, कि भारस सरकार इसराइ में अपने निवासियों को भेजने के लिए तैयार है, उस क्रम में यह जो भीड है, यह दरसल बता रही है कि जमीन पर विकास कहां उतरा है, रोजगार कहां है, क्योंकि अगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आप नज़र दोडाएंगे, तो आपको लगेगा कि तमा हिंदू, तमाम हिंदू नौजवान सिर्फ और सिर्फ मंदिर मंदिर और मंदिर की बात कर रहे हैं, रामराज के लिए जान को जोखिम में डालने को तैयार है, लेकिन हकीकत जमीन पर कुछ और है, और इसी हकीकत को नमोदी जी चाहते हैं, कि हम आप पहुचा पाएं, इस विकास की इस रफ्तार में ये सारी जो अरचने हैं, इन पर चर्चा होना बहुत जरूरी है, क्योंकि यहां हम चर्चा न महंगाई पर कर रहे हैं, न भारत में जिस तरह से प्रेस फ्रीडम का इंडेक्स गिर रहा है, उस पर कर रहे हैं, हम बात सिर्फ दो जून की रोटी क कर रहे हैं, शुक्रिया